Welcome friends to my YouTube channel PO Guide Tips and Tricks. मैं संजय विश्वास आपका सभी का स्वागत करता हूँ चैनल पे। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HR डेटा हम कैसे मेंटेन कर सकते हैं sap में, जो P A thirty T code को एक्सेस करके कैसे हम किसी भी एम्प्लॉय का डिटेल्स हम कैसे मेंटेन करें sap में, वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए एंड हेल्पफुल लगे तो लाइक कीजिए, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो यहाँ पे हम पी ए थर्टी जो टी कोड है उसको हम यहाँ पे एक्सेस करेंगे। तो देखिए P A thirty maintain H R master data, फिर यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे maintain H R master data जो पी ए थर्टी जो रोल है वो उसके लिए इस टी कोड को एक्सेस करने के लिए जो रोल चाहिए वो एच आर का जो रोल चाहिए उसके लिए आपका डिविजनल हेड का ऑथराइजेशन लेटर के साथ टिकट रेज करना पड़ता है। फिर उसके बाद सपोर्ट टीम ने आपको वो रोल असाइन करेंगे। तो देखिए पी ए थर्टी में यहाँ पे हम जब कोई न्यू यूज़र क्रिएट करते हैं उसके बाद हमें बहुत सारी इन्फो टाइप यहाँ पे मेंटेन करना पड़ता है, उसके पे के लिए, उसके जो लीव बैलेंसेस है एंड बहुत सारी जो जो चीज़ें होते हैं उसके लिए यहाँ पे हमें पी ए थर्टी पे उसका इन्फो टाइप हमें मेंटेन करना पड़ता है। तो ये अकाउंट ब्रांच का एक काम है। तो चलिए इसको हम कैसे एक्सेस करते हैं, कैसे इन्फो टाइप को हम मेंटेन करें वो देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे पर्सनल डेटा जो मेंटेन है वो यहाँ पे ग्रीन टिक है, तो ये इसको सिलेक्ट करके हम ओवरव्यू में जाएंगे तो जो डिटेल्स यहाँ पे मेंटेन है वो यहाँ पे दिखाएंगे। उस रो को हम यहाँ पे सिलेक्ट करके देखिए यहाँ पे चेंज कॉपी डिलीट ऑप्शन है, वो यहाँ से हम चेंज कर सकते हैं। कॉपी करके हम इस यहाँ से नया रो भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे स्टार्ट डेट रहेंगे जहाँ पे जहाँ से यहाँ पे जो एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय का डेट ऑफ बर्थ, उसका नेम, ऑल डिटेल्स यहाँ पे रहेंगे। यहाँ पे हम जो पर्सनल डेटा है, इन्फो टाइप का जो कोड है वो है ट्रिपल टाइम ज़ीरो टू। तो पर्सनल डेटा में जो एम्प्लॉय है उसका डिटेल्स, उसका नाम, उसका जेंडर, मैरिटल स्टेटस, ये सब रहता है, उसका डेट ऑफ बर्थ रहता है। तो फिर देखिए इसको अगर हम चेंज करना चाहते हैं तो इसको सिलेक्ट करके यहाँ पे कॉपी या चेंज ऑप्शन है। अगर न्यू ऐड करना है तो यहाँ पे स्टार्ट डेट देना है, जिस डेट से ये इफेक्ट लेंगे। तो देखिए अगर हम यहाँ पे सेव कर देंगे डेटा को तो यहाँ पे वो डेटा यहाँ पे क्रिएट हो जाएंगे और यहाँ पे शो होंगे और यहाँ पे मेंटेन भी हो जाएंगे। फिर देखिए यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन असाइनमेंट, तो ऑर्गेनाइजेशन असाइनमेंट जो जो चीज़ें एक एम्प्लॉय के लिए ज़रूरत है तो हर एक इन्फो टाइप यहाँ पे हमें मेंटेन करना है। तो देखिए हम ओवरव्यू में जाएंगे तो देखिए जो डेटा यहाँ पे देखिए यहाँ पे एम्प्लॉय का जितने ट्रांसफ़र हुआ है वो डेटा यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन असेसमेंट हुआ है, उस कौन सा टाइम पे कौन सा पीरियड पे ये कौन सा ऑफिस में था, उसका जो कॉस्ट सेंटर था वो यहाँ पे ऑल डिटेल्स यहाँ पे आपका शो होंगे। जब से ये डेटा मेंटेन हुआ, sap से स्टार्ट हुआ है तो उस डेट से ही रहेंगे। तो हमारा जो sap आया था वो लगभग 2018 में आया था, तो उसके बाद का ही डेटा यहाँ पे शो होंगे, उसके पहले का डेटा यहाँ पे नहीं भी रह रह सकता, लेकिन वो गलत भी होता है क्योंकि माइग्रेशन के टाइम पे अगर कोई गलत एंट्री किया है तो वो फर्स्ट जो एंट्री है वो गलत भी रह ही जाएँगे एंड उसको चेंज भी हम कर सकते हैं। यहाँ पे सिलेक्ट करके अगर कुछ ऐसे गलती है तो यहाँ पे आप उसको चेंज कर सकते हैं। जो एडिटेबल फील्ड्स है वो यहाँ पे आपको चेंज करना है, जो डिसेबल्ड है उसको आप चेंज नहीं कर सकते। तो ऐसे करके यहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन असाइनमेंट जो है वो यहाँ पे आपको शो होंगे। फिर देखिए यहाँ पे एब्सेंसेस, सॉरी यहाँ पे एड्रेसेस के zero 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 six addresses, जो एम्प्लॉय का जो एड्रेस है यहाँ पे देखिए permanent address and permanent resident दो ऑप्शन है, दो यहाँ पे आपको एड्रेस, अगर कोई एम्प्लॉय का एड्रेस चेंज करना है तो आप यहाँ से इसको मेंटेन कर सकते हैं, यहाँ से चेंज कर सकते हैं पी ए थर्टी यूज़ करके। फिर देखिए प्लानिंग वर्किंग टाइम, तो इसमें हम कभी-कभी हमें जेन वन या जेन टू ऐसे हमें सेट होता है, सेट चेंज करने के लिए ये ज़रूरत होता है। तो अगर कोई देखिए ये जो एम्प्लॉय का हम देख रहे हैं, ये एम्प्लॉय जहाँ पे थे, जहाँ पे जो जो सेट में काम किया है वो ऐसे करके उसका पीरियड यहाँ पे मेंशन हुआ है। तो ऐसे करके अगर आपको चेंज करना है किसी का जेन वन से जेन टू या जेन टू से जेन वन, तो आपको यहाँ पे किसी भी रो को सिलेक्ट करके यहाँ पे देखिए चेंज ऑप्शन है, तो चेंज कर सकते हैं। तो एंड अगर अब हम नया करेंगे तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे स्टार्ट डेट है, तो अगर हमें चेंज करना है तो यहाँ पे हम इसको सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके कॉपी कर लेंगे। कॉपी करके जो स्टार्ट डेट है, जिस डेट से इफेक्ट लेंगे, हम जिस डेट पे इसको चेंज कर रहे हैं जेन इसका सेट, वो डेट यहाँ पे हम स्टार्ट डेट पे डालेंगे और यहाँ पे जो सेट हम चेंज करना चाहते हैं वो यहाँ पे चेंज करके हम सेव कर देंगे, तो ये डेटा सेव हो जाएगा एंड एम्प्लॉय का जो सेट है वो भी चेंज हो जाएँगे। तो ऐसे करके हम पी ए थर्टी यूज़ करके ये जो एम्प्लॉय का जो डिटेल्स है, एम्प्लॉय एच आर मेंटेनेंस बोला जाता है इस टी कोड को, एंड ये हम यहाँ से देखिए यहाँ पे जो बेसिक पे है एम्प्लॉय का पे के लिए जो यूज़ होता है बेसिक पे, वो यहाँ पे हम मेंटेन कर सकते हैं। ये अकाउंट ब्रांच का काम है। तो देखिए हम ओवरव्यू में जाएंगे तो देखिए यहाँ पे उसका जितना भी बेसिक पे चेंज हुआ है जितने टाइम वो यहाँ पे सारी यहाँ पे शो होंगे। एंड अगर आपको चेंज करना है उसका बेसिक पे तो लास्ट जो डेटा है जो उसको हम सिलेक्ट करके यहाँ पे कॉपी करके यहाँ पे स्टार्ट डेट डालेंगे जिस डेट से वो इफेक्ट लेंगे एंड उसका जो बेसिक पेज है वो यहाँ पे हम इसको एडिट करके सेव कर देंगे तो वो सेव हो जाएंगे। तो ऐसे करके हम इसको डेटा मेंटेन कर सकते हैं। तो ये <clears throat> अकाउंट ब्रांच का एक पार्ट का काम है। हम अगली कोई वीडियो में और भी इसका उपयोग देखेंगे एंड इस इसके बाद पी ओ थर्टीन कैसे यूज़ करते हैं वो भी हम किसी वीडियो में देखेंगे।
अगर आपको वीडियो पसंद है एंड हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वारी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए नेक्स्ट जो है बैंक डिटेल्स है। तो देखिए बैंक डिटेल्स पे, बैंक डिटेल्स पे एम्प्लॉय का जो पेमेंट होता है, उसका सैलरी या ऑफ साइकिल पेमेंट, जितने भी पेमेंट्स होता है, अलाउंसेस जो पेमेंट होता है वो जिस अकाउंट पे जाता है उसका अगर बैंक अकाउंट है या पीओएसबी अकाउंट है वो ऑल डिटेल्स यहाँ पे एडिटेबल है। आप यहाँ से एडिट कर सकते हैं एंड यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं। अगर ज़रूरत है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, लेकिन ये आपको ऑथराइजेशन के बाद ही करना है। अगर कोई ऐसे अप्रूवल आया चेंज के लिए तो आप उसके बाद ही आपको करना है, नहीं तो आप यहाँ से कुछ नहीं चेंज नहीं करना है। किसी भी अप्रूवल के बाद ही आपको चेंज करना है। तो देखिए यहाँ पे और भी बहुत सारे, देखिए यहाँ पे फंड कंट्रीब्यूशन जो है प्रोविडेंट फंड, यहाँ पे जो ओल्ड पेंशन स्कीम पे है उसका जो जीपीएफ का जो डिटेल्स है वो यहाँ पे शो होंगे। लेकिन जो एनपीएस के अंडर है, एनपीएस के अंडर जो है उसके लिए यहाँ पे प्राण नंबर शो होंगे। देखिए पीएफ नंबर पे उसका प्रा, प्राण नंबर रहेंगे। तो यहाँ पे जो जीपीएफ या प्राण है एनपीएस के लिए वो डिटेल्स यहाँ पे मेंटेन होता है। फिर देखिए अगर किसी का कार या कन्वीनियंस अलाउंसेस है वो यहाँ पे मेंटेन होंगे। फिर देखिए एट्टी सी का डिडक्शन, देखिए यहाँ पे अदर स्टैचुटरी जो डिडक्शन है, यहाँ पे जो यूनियन का फीस होता है या कोऑपरेटिव सोसाइटीज का जो पेमेंट्स होता है वो यहाँ पे मेंटेन होता है। फिर देखिए पर्सनल आईडीज़, यहाँ पे एम्प्लॉय का आधार पैन नंबर आप यहाँ पे मेंटेन कर सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पे जो डीडीओ कोड यहाँ पे मेंटेन होता है एंड जो डीडीओ कोड यहाँ पे मेंटेन होता है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि अगर आपके एम्प्लॉय कोई भी एम्प्लॉय का डीडीओ कोड यहाँ पे मेंटेन नहीं हो रहा है तो उसका सैलरी भी नहीं ड्रॉ होंगे। तो ये सैलरी ड्रॉ के लिए एक इम्पोर्टेंट चीज़ है। तो हर एक एचओ एक डीडीओ है, जो पोस्ट मास्टर होता है, जो डिसबर्सिंग ऑफिसर होता है वो डीडीओ। तो हर एक एचओ का ऐसे कोड है डीडीओ कोड, जहाँ से सैलरी ड्रॉ होता है। तो इसको यहाँ पे मेंटेन करना होता है। अगर आप चेंज या ऐड करना चाहते हो तो आप इजीली यहाँ से क्रिएट न्यू भी कर सकते हो, किसी भी प्रीवियस डेटा आप चेंज कर सकते हैं उसको कॉपी करके न्यू भी क्रिएट कर सकते हैं। फिर देखिए यहाँ पे और एक जो नॉमिनेशन है आपका सर्विसेज का जो नॉमिनेशन वो यहाँ पे मेंटेन होता है। तो ऐसा करके यहाँ पे बहुत सारी जो इन्फो टाइप्स है जो हमें ज़रूरत होता है एक एम्प्लॉय के लिए, जो एचआर ह्यूमन रिसोर्स के लिए, वो यहाँ पे मेंटेन होता है। फिर देखिए बहुत सारी और भी इन्फो टाइप है जो यहाँ पे आप सर्च करने से मिल जाएंगे। यहाँ पे तो देख, आ, हम 2001 देख लेंगे, जहाँ पे एम्प्लॉय का जो एब्सेंसेस, ये जो इन्फो टाइप है वो है एब्सेंसेस, यानी कि एम्प्लॉय जितने भी लीव में था उसका जो डिटेल्स जब जब लीव लिया, जो लीव अवेल हुआ है एम्प्लॉय ने अवेल किया है, वो यहाँ पे सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको मिलेगी। तो ऐसे करके यहाँ पे आप आ, किसी भी डेटा यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं, किसी डेटा भी इस यहाँ पे चेंज भी कर सकते हैं एंड डिलीट भी कर सकते हैं। तो ये जो पी ए थर्टी है ये ह्यूमन रिसोर्स मेंटेनेंस के मास्टर की है, तो यहाँ पे आप मास्टर टी कोड कह सकते हैं। तो इससे आप हर एक एम्प्लॉय का डिटेल्स यहाँ पे मेंटेन होता है। अगर आपको वीडियो पसंद है ना, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारी इन्फो टाइप्स है एंड जो इन्फो टाइप्स यहाँ पे मेंटेन नहीं है तो देखिए यहाँ पे ऐसे करके आप जब, जब भी यहाँ पे ओवरव्यू में क्लिक करेंगे तो ऐसे एरर आ जाएंगे, ये यहाँ पे मैसेज आ जाएंगे। तो अगर कोई ऐसे इन्फो टाइप आपको नया से क्रिएट करना है तो आपको इन्फो टाइप यहाँ पे डाल के यहाँ पे देखिए ऊपर पे जो चेंज बटन के पहले जो वाइट कलर का आइकॉन है यहाँ पे आप सिलेक्ट करके उसको क्रिएट कर सकते हैं। तो क्रिएट करने के बाद वो आपको फिर वो मेंटेन हो जाएंगे एंड आप इजीली उसको बाद में एक्सेस भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जो, आ, जो डबल ज़ीरो डबल ज़ीरो जो इन्फो टाइप है एक्शन, वो हमें बहुत काम होता है। उसके जो काम है, है काम वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कैसे ज़ीरो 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 जो इन्फो टाइप है वहाँ पे हम कैसे उस एक्शन एरिया को सिलेक्ट करके हम क्या क्या कर सकते हैं, इस नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट कीजिए, हम कैसे info type zero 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 की यूज़ करते हैं, उससे हम कैसे एम्प्लॉय को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कैसे दूसरी पोस्ट पे डाल सकते हैं अगर ज़रूरत है, अगर अप्रूवल हुआ है, किसी का ट्रांसफ़र हुआ है तो वो हम info type zero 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 में मेंटेन करके वो हम देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में। फिर देखिए यहाँ पे जो एब्सेंस कोटाज है, यानी कि एम्प्लॉय का जितना भी लीव जितने भी लीव यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, जि, जिस दिन पे हुआ है, जिस डेट पे हुआ है, विच टाइप ऑफ लीव, जिस टाइप का लीव यहाँ पे क्रेडिट हुआ है, ऑल यहाँ पे शो हो रहा है एंड उसका लीव बैलेंस यहाँ पे आपको मिलेगी। एंड ऐसे करके आप यहाँ पे कोई भी डेटा डिलीट कर सकते हैं, अगर अप्रूवल आया कुछ चेंज करने के लिए तो ऐड करने के लिए या डिलीट करने के लिए या चेंज करने के लिए, तो आप इजीली यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे बहुत सारी जो इन्फो टाइप्स है, हर एक इन्फो टाइप्स हमें ज़रूरत नहीं होता, लेकिन जो इन्फो टाइप्स हमें मेंटेन करना ज़रूरत है, इसको आईटी हम शॉर्ट फॉर्म में आईटी कहा जाता है। एंड इसके लिए आईटी अगर हम एक्शन कहते हैं तो IT double zero double zero ऐसे हम कह सकते हैं। तो ऐसे करके जितने भी डेटा हमें एक एम्प्लॉय के लिए मेंटेन करना पड़े तो वो हम यहाँ से कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे और भी जो मेंटेन हुआ है, जो पे रोल के अंडर हुआ है, देखिए यहाँ पे एब्सेंसेस है, उसका एडिशनल पेमेंट्स जो ऑफ साइकिल पेमेंट्स हुआ है वो भी यहाँ पे आपका शो होंगे। तो देखिए ऑफ साइकिल पेमेंट भी जो अकाउंट ब्रांच का एक काम है वो हम और एक वीडियो में देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे उसका जितने भी पेमेंट हुआ है यहाँ से हम देख सकते हैं। अगर हम ओवरव्यू में जाएंगे तो यहाँ पे शो होंगे जितने भी ऑफ साइकिल पेमेंट्स हुआ है इस एम्प्लॉय का। एंड अगर कोई डेटा आपको यहाँ से डिलीट करना है, चेंज करना है या ऐड करना है तो आप इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। Thank you friends for watching. अगर आपको वीडियो पसंद आए, हेल्पफुल लगे, इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक कीजिए। कोई क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए एंड ऑल्सो सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली कोई वीडियो में।